कुढ़नी विधानसभा के उपचुनाव का परिणाम आ रहा है और परिणाम में भारतीय जनता पार्टी सुबह से ही लगातार बढ़त बनाए हुए है। लेकिन इसी बढ़त के बीच पांचवें राउंड में जदयू के प्रत्याशी आगे निकलते हैं कुछ मतों के अंतर से। छठे और सातवें राउंड में फिर वो पिछड़ जाते हैं और भाजपा हजारों वोटों के, मतलब कि दो हजार बाईस हजार के बाईस सौ के वोटों के अंतर से आगे निकल जाती है। अब छठा और सातवां राउंड राउंड बेहद महत्वपूर्ण था। क्यों? क्योंकि छठा और सातवां राउंड कुशवाहा बाहुल्य इलाके का गिनती हो रहा था। मतलब कि छठा और सातवें राउंड में जहां का वोट गिना जा रहा था वो इलाका कुशवाहा बाहुल्य है और जदयू के प्रत्याशी कुशवाहा है, लेकिन उसके बावजूद भाजपा वहां पर आगे निकल गई। और इसका सीधा मतलब कि कुशवाहा वोटरों को भी नीतीश कुमार की पार्टी कुशवाहा कैंडिडेट देने के बावजूद अपने पाले में खड़ा नहीं कर पाई है। आगे हम आपको इसी संबंध में सब कुछ बताएंगे, बताएंगे कि कैसे छठे और सातवें राउंड में जदयू को झटका लगा और यह झटका सिर्फ जदयू को कुढ़नी में नहीं लगा बल्कि कुशवाहा वोटरों के लिहाज से बहुत आगे आने वाले समय तक इस चीज को याद रखा जाएगा। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। जब छठे और सातवें राउंड की गिनती शुरू हुई तब जदयू को लगा कि कुशवाहा बाहुल्य इलाका है तो अब हम आगे निकल जाएंगे, लेकिन छठे और सातवें राउंड की गिनती ने सारा खेल पलट दिया। वहां पर केदार गुप्ता आगे निकल गए। अब यहां पर दो चीज समझने की जरूरत है। पहली बात कि क्या नीतीश कुमार की पार्टी के साथ अब कुशवाहा वोटर जाने को तैयार नहीं है, क्योंकि कुशवाहा बाहुल्य इलाके में कुशवाहा उम्मीदवार देने के बाद भी नीतीश कुमार के उम्मीदवार पिछड़ जाते हैं। दूसरी बात कि क्या केदार गुप्ता के बारे में जो कहा जा रहा था कि उनका व्यक्तिगत तौर पर व्यवहार बहुत अच्छा है, चाहे वो कुशवाहा हो, चाहे वो यादव हो, चाहे वो कोई भी जाति हो, हर जाति में केदार गुप्ता का अपना व्यक्तिगत प्रभाव है और उनके व्यक्तिगत प्रभाव के नाते यादव भी केदार गुप्ता के साथ है, कुशवाहा भी केदार गुप्ता के साथ है। तो क्या वाकई में कुशवाहा बिरादरी में सेधमारी करके केदार गुप्ता ने सिद्ध कर दिया कि कुढ़नी में उनका जो व्यक्तिगत प्रभाव है वो पार्टी से ऊपर है? मतलब कि वहां पर जो जाति की बात है, वहां पर जो पार्टी की बात है, लोग वोट देते समय उनके व्यक्तिगत प्रभाव से प्रभावित होकर भूल जाते हैं कि हमारे जाति का उम्मीदवार है तो उसको वोट देना है। दरअसल पांचवें राउंड में जदयू के उम्मीदवार जो है मनोज कुशवाहा, वो आगे निकल गए। ये जदयू के लिए बड़ी अच्छी खबर आई। जदयू के नेताओं ने इस पर मन ही मन खुश होना शुरू कर दिया कि अब तो कुशवाहा बाहुल्य इलाका है तो हम धीरे धीरे आगे निकलते चले जाएंगे, भाजपा पिछड़ती चली जाएगी। लेकिन हुआ इसके उलट, छठवें और सातवें राउंड में भारतीय जनता पार्टी आगे निकल गई। भारतीय जनता पार्टी 2000 बाईस सौ के ज्यादा मतों के अंतर से आगे निकल गई। वहीं पांचवें राउंड में मात्र कुछ सौ के वोटों के आगे अंतर से जदयू आगे निकले थी। और छठा और सातवां राउंड महत्वपूर्ण इसलिए क्योंकि वो कुशवाहा बाहुल्य इलाके की गिनती हो रही थी। मतलब कि कुशवाहा बाहुल्य क्षेत्र में अगर मनोज कुशवाहा को वोट नहीं मिला तब ये गंभीर सवाल है कि आखिरकार जब राजनीति होती है, जब किसी उम्मीदवार को टिकट दिया जाता है, तब सबसे पहले गुणागणित ही यही होता है कि आखिरकार इसके जाति के कितने मतदाता हैं, इसके जाति का कौन सा गांव है, उनकी कितनी पकड़ है क्षेत्र में, और उसी हिसाब से तय किया जाता है कि टिकट किसको मिलेगा। तो जब मनोज कुशवाहा को टिकट दिया गया होगा तब निश्चित तौर पर कुशवाहा वोटरों को जदयू ने सोचा होगा कि अपने तरफ हम काटेंगे, और इसी गणित के सहारे कुशवाहा यादव का समीकरण एक साथ मिलाकर जदयू ने सपना देखा, ख्वाब देखा कि हम तो Kurhani जीत लेंगे। लेकिन मनोज कुशवाहा के अपनी जाति के गांवों में, उनके अपने बिरादरी वाले गांवों में जो भारतीय जनता पार्टी ने कमाल किया है, उस पर निश्चित तौर पर चर्चा होगी और आगे आने वाले समय में जदयू के लिए गंभीर सवाल होगा कि क्या वाकई में अब कुशवाहा वोटर जदयू से छिटक रहा है। और जैसा कि कई राज्यों में, चाहे वो बगल का राज्य उत्तर प्रदेश हो, वहां पर हम सबने देखा है कि कैसे धीरे धीरे राजनीति बदली, तब कुशवाहा वोटर शिफ्ट हो गया भाजपा में। तो क्या बिहार में भी कोई खेल होगा और क्या कुशवाहा वोटरों का कटना अब आगे आने वाले भविष्य में महागठबंधन के लिए ठीक नहीं होगा? आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। बाकी आगे जो कुछ नया अपडेट, जो कुछ जानकारी आएगी, सब कुछ जनता जंक्शन के माध्यम से आप तक हम पहुंचाएंगे। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।